Hello dear students, welcome to your online class for subject English. In English, today's video we will discuss chapter number 15 a watering rhyme. Okay, ये आपकी एक पोयम है छोटी सी, तो चलिए अब डिस्कस करते हैं। Early in the morning और the evening hour are the times to water every kind of flower. जो सुबह का समय होता है और जो शाम का समय होता है वो समय पौधों को या फूलों को पानी देने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। Watering at noon day when the sun is high does not help the flowers, only makes them die. जब दिन का समय होता है उस टाइम पे हमें फूलों को बिल्कुल भी पानी नहीं देना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है, जो सूरज की रोशनी होती है बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती है और गर्मी बहुत ही ज़्यादा पैदा करती है, जिससे क्या होते हैं, जो पेड़ पौधे होंगे, फ्लावर्स होंगे, वो उनकी कुछ हेल्प तो करेंगे नहीं, पर क्या होंगे, वो मर ज़रूर जाएंगे। Okay, also when you water, water at the roots, flower keep their mouths where we should wear our boots. और जब भी हम पानी दें तो हमें फ्लावर्स की या जो पौधे होते हैं उनकी जड़ों पर, ठीक है, रूट्स मीन्स होती है जड़ें, तो जड़ों पे पानी देना चाहिए। We should wear our boots, और हमें अपने जूते पहन लेने चाहिए। Soak the earth around them, then throw all the heat. फिर हमें क्या करना चाहिए, ज़मीन पे शौक शौक करके अपने पैरों को रगड़ना चाहिए और बहुत ही ज़्यादा गर्मी के साथ, तो flowers will have water for their thirsty feet. और बहुत ही जब हम अपनी अच्छी तरीके से उनको पानी देंगे, फ्लावर्स को पानी देंगे, तो इससे क्या होगा, जो उनकी थर्स्टी फीट होगी, ठीक है, थर्स्टी मीन्स प्यासी, और फीट यहाँ पे यूज़ किया गया है जो जड़ें होती हैं, रूट होती हैं उनके लिए, ठीक है, तो उनकी जो प्यासी जड़ें होंगी उनको बहुत ही अच्छे से पानी मिल पाएगा। ओके, तो ये छोटी सी पोएम है और watering rhyme. Okay, I hope you like it. तो चलिए अब हम पोएम के न्यू वर्ड डिस्कस करेंगे। सबसे फर्स्ट है इसमें आवर। आवर बोलते हैं एक घंटा। ओके, वाटरिंग, वाटरिंग मीन्स पानी देना। Noon day, noon day means दिन का समय। बूट्स, बूट्स मीन्स जूते। शोक, शोक मीन्स भिगोना। हीट, हीट मीन्स उष्मा। अर्थ, अर्थ मीन्स पृथ्वी। थर्स्टी, थर्स्टी मीन्स प्यासा। ओके, सो ये थे इस चैप्टर के new words. I hope you like it. Okay, thank you. Have a great day.